आपने अनफॉर्चुनेट ह्यूमन सुसाइड केसेस के बारे में तो बहुत बार सुना होगा, but have you heard about insects committing suicide? आज हम आपको बताने वाले हैं caterpillars के बारे में। हमारा वीडियो उन्हीं के बारे में है, पर वो अपने आप से सुसाइड नहीं करते, someone forces them to do so. और आज के हमारे विलन हैं baculovirus. जब ये एटमॉस्फेयर में होते हैं तो इनके ऊपर एक, अ, स्टेबल प्रोटीन कोटिंग होती है और ये ऑक्लूजन बॉडीज़ के फॉर्म में रहते हैं। अरे अरे ऐसे नाम देख के घबराइए मत, I explain it in really simple terms. तो एटमॉस्फेयर में तो ये, अ, स्टेबल रहती है कोट, पर इंसेक्ट के गट में जाते ही हाई पीएच की वजह से ये प्रोटीन कोटिंग ब्रेक डाउन हो जाती है और अंदर से वायरियंस जो कि इन्फेक्टिव मटेरियल होते हैं वो निकल जाते हैं। फिर ये पूरे सेल के डीएनए रेप्लिकेशन मशीनरी को टेक ओवर कर लेते हैं और अपने डीएनए के कॉपीज़ बनाते हैं। अच्छा ये तो समझ गए, पर ये बताओ ये वायरस करता क्या है? तो अब बताते हैं ये वायरस करता क्या है caterpillar को। अब यहाँ पे बेचारा ये जो caterpillar अच्छा खासा बैठा रहता है, इसकी पूरी बॉडी में जब ये वायरस स्प्रेड कर हो जाता है तब ये इसके ऊपर पूरा कंट्रोल कर लेता है और इस caterpillar को समझ में नहीं आता ये करे क्या। Then it starts to climb on, uh, top of the tree. इसीलिए इस डिजीज़ को ट्री टॉप डिजीज़ भी कहा जाता है, क्योंकि caterpillar उस पेड़ के या उस प्लांट के एकदम ऊपर चढ़ जाता है और उसे भी नहीं पता होता वो ऐसा क्यों कर रहा है। Normally during day time caterpillars, अ, छुपे हुए रहते हैं मिट्टी के नीचे, अ, या फिर लीफ के अंडर, किसी डार्क जगह पे छुप जाते हैं जिससे कि इनके प्रेडेटर्स इनको पकड़ ना पाएँ। पर जब ये डिजीज़ हो जाती है तो, अ, इनमें हम लोग को फोटोटैक्सिस देखने को मिलता है, यानी कि ये लाइट ज-, लाइट का सोर्स जहाँ भी है ना उसकी तरफ जाते हैं। इनमें पॉजिटिव फोटोटैक्टिक रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। They get attracted towards light और ये पूरे टाइम प्लांट के ऊपर बैठे रहते हैं क्योंकि रोशनी तो वहीं से आ रही है। पर इसके बाद जो होता है इट इज़ वेरी ग्रॉस, क्योंकि इस, अ, वायरस की वजह से अंदर जितने भी एंजाइम्स होते हैं प्रोड्यूस होते हैं उनकी वो बहुत ज़्यादा मेटाबॉलिकली एक्टिव होते हैं और ऐसे रिएक्शंस होते हैं अंदर कि caterpillar की बॉडी एक्सप्लोड कर जाती है और एकदम लगता है कि लिक्विफाई हो गई हो, जैसे कि एकदम गुई और स्टिकी ड्रॉप्स गिरने लगती हैं उस जहाँ भी caterpillar होता है और उसके नीचे, और नीचे तो लीव्स होंगी, अब इसीलिए तो वो पेड़ के ऊपर चढ़ता है, नीचे, नीचे लीव्स होंगी और उसमें जब ये ड्रॉप्स गिरेंगी, वायरस लेडन ड्रॉप्स, और दूसरे caterpillar उन लीव्स को और साथ में उस ड्रॉप को, उसके जो वायरस होते हैं उसको इंजेस्ट करेंगे, खा लेंगे और वो वायरस उनके अंदर पहुंच के भी यही करेगा।
तो ये होता है एक बहुत ही अजीब सा फिनोमिनन जहाँ पे एक वायरस की वजह से कैटरपिलर खुद ही अपने आप ऊपर जाता है, ठीक है, ऊपर जाके बैठ जाता है, अपनी बॉडी को पूरा एक्सप्लोड कर लेता है, बेचारा मर जाता है। और इसीलिए पता है, भले ही ये कैटरपिलर के लाइफ के विलन्स हों baculovirus, पर ये बहुत ही इफ़ेक्टिव biopesticides की तरह यूज़ करे जाते हैं। अमेरिका में gypsymoth caterpillars ने बहुत ज़्यादा तहलका मचा दिया था और बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन कर रहे थे क्रॉप्स का। तब baculovirus का यूज़ करके इन्हें हम लोगों ने कंट्रोल में लाया। और इसकी ख़ास बात यह है कि ये बहुत ही स्पेसिफिक होते हैं और किसी एक चीज़ को ही अटैक करते हैं। इसके अलग अलग वेरिएंट्स काफ़ी सारे मतलब रेंज ऑफ insects को कवर करते हैं। और एक और बात है कि ये अपने होस्ट के अलावा, टारगेट होस्ट के अलावा अब आसपास के ऑर्गेनिजम्स को इम्पैक्ट नहीं करता, आसपास के जिस भी प्लांट पे इन्फेस्टेशन हुआ है उसको भी अटैक नहीं करता। तो कैसी लगी ये वीडियो? अगर पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने रिव्यूज़ और अपने सजेशंस दीजिएगा। And please subscribe this channel, like this video and share it to as many people as possible. Take care, bye, namaste.